नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरि किशोर और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel kishor tech talk पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने वोडाफोन और आइडिया के sim को bsnl में कैसे port करा सकते हो। और दोस्तों, अगर आप अपने Vodaphone idea के sim के bsnl में port कराते हो तो आपको क्या-क्या बेनिफिट होगा। और दोस्तों, आपको उनचास के रिचार्ज करने कराने से भी हो सकता है आपको छुटकारा मिल जाए। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर आप अपने Vodaphone idea के sim को bsnl में port कराते हैं तो क्या प्रॉफिट होने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो आप Vodaphone idea का सिम चला रहे होंगे तो हर महीने आपको उनचास का रिचार्ज कराना होता है। अगर नहीं करवाते हैं तो आपका कॉल ना आता है ना जाता है, तो ये चक्कर हर महीने होता है। तो इससे लोग काफ़ी परेशान हो चुके हैं हर महीने उनचास के रिचार्ज कराने से। अगर आप bsnl में port करा लोगे तो आपको सिर्फ पचहत्तर रुपये में तीन महीने तक की वैलिडिटी मिलेगी। दोस्तों, अगर आप पचहत्तर के रिचार्ज करा लोगे तो आपको तीन महीने तक रिचार्ज कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कॉल आएगा और जाएगा भी, चाहे आप दस का भी रिचार्ज कराओगे बाद में तब भी आप कॉल कर सकते हो तीन महीने तक। यही नहीं, अगर आप पचहत्तर का रिचार्ज करा लेते हैं तो तीन महीने तो आउट गोइंग कॉल, मतलब इधर से भी कॉल कर पाओगे और उधर से भी कर पाओगे। और, और उसमें आप चाहे तो चार महीने तक इनकमिंग कॉल कर सकते हो, मतलब कि उधर से चार महीने तक कॉल आएगा। यही आपको इधर से कहीं बात करना है तो आप दस पाँच के दस के रिचार्ज करा लो, बीस के रिचार्ज करा लो, तब भी बात होगा। लेकिन आप जानते हो कि Vodaphone idea के सिम में अगर आप उनचास के रिचार्ज कम से कम नहीं कराते हैं तो आप चाहे दस या बीस या तीस का रिचार्ज कराओ, फिर भी कॉल ना आएगा ना जाएगा। तो दोस्तों, ये है bsnl में port कराने का फायदा। और दोस्तों, bsnl का नेट जो थ्री जी है, अभी फोर जी लॉन्च कई राज्य में हो चुका है लेकिन और राज्य में नहीं हुआ है। तो दोस्तों, थ्री जी नेट इतना स्पीड चलता है कि वोडाफोन फोर जी से ज़्यादा स्पीड bsnl का थ्री जी देता है। और पहले जो bsnl था जिसमें टावर उवर नहीं आता था, अब ऐसा कुछ नहीं है, अब बहुत अच्छा नेटवर्क bsnl में आता है। तो बात कर लेते हैं कि आप bsnl में कैसे port करा सकते हो। तो अगर आपका वोडाफोन का आइडिया का सिम है उसको bsnl में ले जाना चाहते हो तो दोस्तों उसमें एक दो रुपए रहे और उसका वैलिडिटी एक दो दिन बाकी रहे तब भी आप जाओगे दुकान पर और आपको एक नंबर पे मैसेज करना होगा उन्नीस सौ पे और P O R T capital letter में लिख कर भेजना पड़ेगा। तो आपको उधर से मैसेज में एक कोड आएगा वोडाफोन चाहे आइडिया के सिम पर, वो कोड आप दुकानदार को दोगे, दुकानदार उस कोड को डालेगा और आपको आईडी अपने नाम की ले जानी है। आईडी अपने नाम की ले जाना, चाहे किसी के नाम से भी पहले Vodaphone idea का सिम था, आपको अब अपने नाम की आईडी लेके जाना है, वो आपके नाम पर port हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, आपका Vodaphone idea का सिम है वो कम से कम तीन महीना पुराना होना चाहिए, नहीं तो नहीं port हो पाएगा।
तो दोस्तों ये सब फ़ायदा है जो आप bsnl में port कराओगे तो सबसे पहले तो उनचास के रिचार्ज से मुक्ति मिल जाएगी। और दोस्तों port कराने टाइम आप अपना आईडी लेके जाना और आपके सिम में एक दो रुपये बैलेंस होना चाहिए Vodaphone idea के सिम में और उसकी वैलिडिटी भी बची होनी चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, बाय बाय।